स्वागताब सभी का हिंदे एक स्प्लेंडिक पे आज मैं देखनी चारे काका फुका का नाम के एक चैपनीज ड्रामा को जिसमें हम एक लड़की की कहानी को देखेंगे यह लड़की बहुत अजीब होती है यह टराडा होती है एक जवान जिसकों की लड़कों में बहुता इ चुलबली हुआ करती थी बहुत जदा पता नहीं यह वैसी के हो गई है ना लाइफ में गोल्स है ना ड्रीम्स है कुछ भी नहीं होते हैं और यह अपने कमफर्ट जोन में आ गई होती है और हाँ इसका बहुत हरामी किसम का बोईफरेंड भी होता है कई सालों से लिविंग अब से तरांडा को घर से निकाल दिया होता है डिल टूटा ओ अलग अब इसका कोई ठीकाना नहीं होता ना कोई अपना होता है तो यह अपनी स्कूल फ्रेंड से मिलने पहुंच जाती है कोई सोल्यूशन मिलेगा वहाँ पर अब ऐसी बोरिंग लाइफ से बाहर आना होता ह इसको एक फ्रेंड बोली कि तुम्हें एक रेंटेट घर में दिलवा सकती हूं जिसका कम रेंट है तरांडा आ गई समान उठाकर घर तो अच्छा है पर यह एक शेयर होम है तो इसमें कुछ लोग और रहते मतलब कि इसके साथ एक लड़का रहता है और मज़े की बात यह ह कोई फ्रेंड होता है अब उससे मजी की बात यह होती है कि इन दोनों ने पास्ट में दवा दवा की प्याह मुभबत कर रखा होता है पास्ट में बिसिकली पहली मुभबत हुआ करते थे दोनों एक दूसरे की पर ब्रेक अप किसी अच्छे रीजन से तो बिलको नहीं एक्स की बात कर ले तो चुप है इससे सब कुछ बता रहा होता है कि आ कहां पर है घर में और अगले दिन टरा ड़ा समान उतारने लगती है उपर से तो पहुच नहीं पा रही यह इसके पास आया इसकी हेल्प करने लगा इससे टच हुआ और जापान में इसे हेल्प कहा ज जाता है दोनों के पुराने जिस्मानी जरूरते जाग जाती है लेकिन एक्स को एक प्रॉब्लम होती है इसका तोता रिस्पोंस नहीं करता है इसके कैक्टस पर कांटे नहीं आते हैं क्योंकि यह बहुत लड़कियों के साथ प्यार महुपत कर चुका है पर यहां मचे की ब जानी नपुम्सक होता ही है अब मेरे साथ प्यार मुपत करो इसको ऐसी बात कर रहा होता है तु मेरे साथ रहात को मेरे से चिपक की सो जाय करो मेरा कबूतर गुट्रू करने लग जाएगा और तुम भी इसा मजे ले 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 ना जिन्दिगी के बोरिंग लाई से बाहर आ यह सच में ऐसा बोलता है उसको टराडा ने इस बारे में सोचा बहुत सों सकती थी पर धिमाग थोड़ी है कम होती है ने इसके बहुत ज़दा ओफर को मान गई होती है और एक्स बहुत कुछा चलो आज से मेरी राते काफी हो जाएंगी और टराडा का मानना है कि अपने ए पाया चाया करता है यही पर रहता है कभी का बायर और इन ऐसी सिश्यूशन में देखकर बहुत कुछ हो रहा तो वाओ अज लाइफ देखूंगा इंटरिनेट का खर्चा बचेगा वैसे एक्स का नाम तो मोया होता मैं आपर बता दू यह लड़का दोनों को समझाता है बा और टुमोया से बोली कि मुझे अब डिल कैंसिल करनी है टुमोया बोला कि मेरी बात तो सुनो अब लड़के जहां बोल बैठे कि मेरी बात तो सुनो तो लड़कियों ध्यान देना कि वो जुट बोलेगा हरामी या मरो उसको मुझे बुक लिगना बहुत पसंद है पर इंस काउ बाते सुनकर टराडा डील को वापस मान गई होती है बस तीन रहा थी तो सोईगे इसके साथ ऐसे डील हुई होती है अगले दिनों लड़का फिर वापस आता है यह जानता है कि यह दोनों घर में क्या करते हैं सोचता है कि चलो मैं क्यों पीछे हटू तो मोया कर रहा है तो मैं भी कर लो टराडा तो बिकने वाली लड़कियों में से एक है इसके ऐसी थिंकिंग होती है तो टराडा से आकर बोल बैठा कि मुझसे साधी कर लो वरना कुछ साल बाद तुम माव बनने की शक्तियां खोर दोगी और तो गोवर्मेंट से तुमें फैमिली को बोने व वाली फैमिली के वह लाप को प्राप्त नहीं कर पा हुए तो कहता है सोच लोग बहुत टाइम है बात में बता देना और ऐसी दिन बीचने लगे और यह तराडा को रोल भड़काता है कि तो मोया से दूरा करो किसी लड़की के लिए फीलिंग्स नहीं उसके अंदर वो तो बापा उसी जयाल में तो नहीं फस गहीं हूँ कहीं मैं उसके जिस्मानी जरूत्त ka तो नहीं पूरी कर रही हूँ पर क्या फर्क पड़ता है छोड़ो यह वापस उसके साथ जाके सो जाती है और यह लड़का रोज़ी से बढ़काने बहुत जाता है बताता है कि मैं तुम से प्यार करता हूं और बोल बैठा आज वो लाएं जो हर लड़का बोलता है I can't live without you अरे चुप हो जा पापी टराडा ने इसकी बातों को समझा सुना अच्छे से फील किया जान गई कि उसे बहुत प्यार करता है और बोली ठीक है और जाहकर सो गई टो मुझे बताओ तुम पर लोंड़ा हार नहीं मानेगा टराडा वा डिनर पर लाया होता है टराडा भी लड़की से मिलते तो टुमोया को काफी पसंद करती है टराडा को पकड़कर इस बोल बैठी कि ये सुन में चुया मेरे मर्द से दूर रहा कर मैं प्यार करती हूं उससे टराडा भी उठी हो जाकर टुमोया को बता दिया यार एक लड़की आई थी यजीब सी प्यार करती ह आप लड़की से बात कर लो इक बार टुमोया ने बताया अपने पास्ट के बारे में पताता है कि जब हम पहली बार मिले थे जब हम लोगों ने पहली बार हो सब किया था तो मुझे बहुत अच्छा लगा था टराडा शॉक या उसे अच्छा लगा था और उस दिन तो पर पर तो मुए बहुत अच्छा लगाता है दो मिनेट अब यहीं सुनके टराडा कुछ है और दोनों फिर कपल बन जाते हैं बहुगते हैं डेट पर जाते हैं मस्ती करते हैं लेकिन कब तक वो लुणडा फिर वापस आ जाता है इस बहुत तो मुए को बढ़काने आया होता है क टराडा को अच्छा फिल नहीं हो रहा है क्योंकि टोमोया उसे बात नहीं कर रहा होता है ना उसके साथ सोता है अब अच्छा नहीं लग रहा है तो डिशाइट करते हैं कि क्या प्रोब्लम है क्या हो गया क्यों नहीं हो रहा है प्यार भाई प्यार क्यों नहीं हो रहा है औ जाकर बोल बैठी I won't break up तो मोया बोला ओके मोय मोय हो गया हो तो भाइस का और लोंडा बहुत कुछ होता है आपने दूसरे कि चलो अब तो भाई मिली जाएगी मुझे लड़की और बोल बैठता है दोबारा जाकर वहीं लाइन कि I can't live without you प्लीज मेरी हो जाओ चलोगी क्या आज कहीं चांदनी भरी रात में सितारों का स्वाल चखने कैसी कैसी लाइन लिखिया है इसमें शूट यह तो मैंने लिखिया खैर यह मान गई होती है दो दिन नहीं हुए और देको हरकते इन लोगी मतला अब दो दिन नहीं हो इसके ब्रे लड़की आइड़न मेरे लड़की आइडव होती है हुं तुम तो मेरे साथ है उरक करते हो क्युफ करते हो मरस्य औरे दूर में दूर चले जाते हैं ठीक है नहीं जाओंगी उसके साथ घर घर चुना कर चली जाओंगी सम्हन पेक कर जाने olabilir जाने से पहले टराडा इसको अपना न्यू वर्क रिट करने लग जाती है और पढ़के और अच्छे से जान पाती है समझ पाती है और टराडा के साथ ही रहने आ गई होती है रहन में इस कहानी से में सीखने को मिलता है कि ऐसा बिहेव करने वारी लड़की को लड़की कहना गलात होता है तो सॉरी वीडियो का स्लिक्स जरूर बताना और ये एक देखो ऐसा अने इसक अंदर तुम देखोगे तो तुम समझ आगा ये कॉमेडी और इसा रोमांटिक और खोड़ा है तिन ब्लस ताइप का ड्रामा है जहां पर मुझे खुलके तो नहीं पता बट इसमें में लड़की क ये बताएगा है ने कि ये जैसे एक लड़की के साथ और रिलेशन में आता है तो उसके अलबा उसका और कहीं पर मन नहीं लगता कहीं और उसके कभूतर गुट उर्गू नहीं करता है और ये कहीं नहीं सच बाते भी होती है तो यहीता इस वीडियो के लिडियो के लाइक क तो तो ये बाई